नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजू। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज ये हमारी वीडियो जो lripl के set top box आते हैं एम पी जी फोर, ये उनके ऊपर है, जिनमें कि विदाउट डोंगल वाले हैं। इनमें डोंगल लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही अच्छे set top box हैं। और ये जो set top box है एल आर छब्बीस डब्ल्यू इसका मॉडल नंबर है। ये बिल्कुल सुपर डुपर हिट बॉक्स हो चुका है इस समय का। और इसके देखते हुए कंपनी ने एक और नए फीचर्स के साथ दूसरा set top box launch कर दिया है, जिसका मॉडल नंबर है, देखिए इस इसका जो सुपर डुपर हिट है जो हमारा अब तक चला आ रहा है एल आर छब्बीस डब्ल्यू। ठीक है, इसमें फीचर्स क्या डाले थे कंपनी ने, दोनों के फीचर्स भी बताऊंगा, जो अब डाले हैं क्या डाले हैं और इसमें क्या थे, इसमें क्या डाल के दिए हैं, इसका मॉडल नंबर बताऊंगा, दोनों को ओपन करके भी दिखाऊंगा। वीडियो में बने रहें, वीडियो छोड़कर ना जाएं, वीडियो को स्किप ना करें, नहीं तो आपकी कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये देखिए, इसका मॉडल नंबर यहाँ पर दे दिया गया है एल आर छब्बीस डब्ल्यू, और यहाँ पर free to air set top box H D, या H D set top box है M P G four, four G support है, वाईफाई सक्षम, यानी इन वाईफाई सक्षम यानी कि इसके अंदर जो डोंगल एंटीना इसके अंदर ही दे दिया गया है। आपको डोंगल एंटीना बाहर से लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ना ही खरीदने की, सब इसके अंदर इनबिल्ड है। अपने वाईफाई का पासवर्ड डालिए और चलाने लगिए। इसमें देखिए लाइव रिकॉर्डिंग है, आप जो भी सीरियल, मूवी या स्पोर्ट मैच कुछ भी आप देख रहे हैं उसे डायरेक्ट लाइव रिकॉर्ड करके बाद में भी देख सकते हैं, कभी किसी टाइम भी, एनी टाइम कभी भी देख सकते हो। एच डी रेडी दस हज़ार अस्सी पिक्सल, ठीक है, डी एल एन ए का सपोर्ट इसमें दिया गया है। यूट्यूब भी बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से काम करता है इसमें, यू एस बी सपोर्ट है, ठीक है। अपना पेन ड्राइव भी चला करके शादी ब्याह की कोई भी कैसेट, सॉरी, कोई भी पिक्चर देख सकते हो अपने जो भी आपके उसमें हो। और देखिए यहाँ पर इसमें, यहाँ पर इसका पूरी डिटेल दी दी गई है, आप स्क्रीनशॉट लेकर के भी पढ़ सकते हो जो भी यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, इसे बताएं पढ़ने में बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आप पढ़ के देख सकते हो बाद में स्क्रीनशॉट लेकर के। और यहाँ पर देखिए इसका मॉडल नंबर दे दिया गया है और जुलाई 2024। ठीक है, इसकी जो पैकिंग है ये तीसरी बार बदली गई है। ये अब बिल्कुल नया बॉक्स कार्टून जो इसका नया आया है और ये तीसरी बार इसकी पैकिंग बदल दी गई है। अब देखते हैं, ये हमारा एल आर छब्बीस डब्ल्यू set top box है, ये वाला, ये बहुत अच्छा set top box है, आपके इस ज़माने का सुपर हिट set top box है। अब इसे हम एक तरफ करते हैं। अब देखते हैं जो अभी हाल फिलहाल में कंपनी ने लॉन्च करा है, इसमें क्या-क्या चीज़ डाली गई है।
ये देखिए lripl कंपनी का ही सेटअप बॉक्स है। यहाँ पर इसका मॉडल नंबर लिख दिया गया है, model number L R twenty seven I, L R सत्ताईस आई। ठीक है, lripl कंपनी का ये एच डी दस हज़ार अस्सी पे ही पिक्स, पिक्सल का है। और ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ ये बॉक्स बिना डिश एंटीना के भी एवं डिश एंटीना के साथ भी दोनों तरह से चलने में सक्षम है। बिना डिश एंटीना से चलाने के लिए वाईफाई या मोबाइल फोर जी से कनेक्ट करें, यानी इसमें भी डोंगल एंटीना लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अपने जैसे इसमें था एल आर छब्बीस डब्ल्यू में, सेम वही चीज़ इसमें दी गई है, डोंगल एंटीना इनबिल्ट दे दिया गया है। Free to air H D box है, इसमें भी लाइव रिकॉर्डिंग है, दस हज़ार अस्सी पिक्सल पर D L N A, wifi four G और वही सब चीज़ है, नो सेटअप रिक्वायर्ड। और यूट्यूब भी इसी के अंदर दे दिया गया है, यूट्यूब इसी के अंदर भी है, इसके अंदर भी है। इसमें जो दिया गया है आप इसे बिना डिश एंटीने के भी और डिश एंटीने से भी दोनों से इसमें DD free Dish के चैनल देख सकते हो। अगर आप डिश एंटीना लगाओगे तो इसमें चैनल अलग तरीके के दिखाई देंगे, और अगर आप डिश एंटीना नहीं लगाओगे, वाईफाई से चलाओगे या मोबाइल के नेट से चलाओगे तो अलग चैनल आएंगे, दोनों चैनल अलग अलग आएंगे। इसमें डिश एंटीना पे तो आपके DD free Dish के ही चलेंगे, ठीक है। और अगर डिश एंटीना नहीं लगाओगे तो बहुत सारे चैनलों का पैकेज इसमें आपको बिल्कुल फ्री में देखने मिल जाएंगे। पीटीसी का पूरा जो पंजाबी चैनल होते हैं उसका भी पूरा पैकेज दे दिया गया है इसके अंदर। और बहुत ही भक्ति चैनल, न्यूज़ चैनल और म्यूजिक के चैनल बहुत दे दिए गए हैं जो कि बिना डिश एंटीने के चल जाते हैं। बहुत अच्छे चैनल हैं और कुछ चैनल तो फुल एचडी में चलते हैं, बहुत ही हाई क्वालिटी में। अभी चलो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, दोनों को ओपन करके दिखाता हूँ कि दोनों में क्या क्या चीज़ हमें देखने को मिल जाती है और set top box किस तरीके का मिलेगा दोनों का। चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ जल्दी से। सबसे पहले देखिए ये हमारा एल आर छब्बीस डब्ल्यू है। इसमें देखिए एक रिमोट मिल जाएगा हमें lripl का ही। ये देखिए मैं एक बार ओपन कर देता हूँ। ये देखिए lripl कंपनी का ही रिमोट है। ये देखिए अब इसे एक तरफ रख देते हैं। ये छब्बीस डब्ल्यू में आया है इसके साथ में। और ये देखिए एक अडेप्टर है, ये lripl का ही अडेप्टर है, ठीक है। ये बारह वोल्ट एक एम्पेयर का अडेप्टर है। ये देखिए बारह वोल्ट एक एम्पेयर का अडेप्टर है, इसे भी एक तरफ रखते हैं। इसमें एक एच डी एम आई है, ये देखिए ये भी बहुत अच्छी कंपनी की है। और ये देखिए ये हमारा set top box है। ये set top box कैसा दिखता है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए set top box हमारा ग्रीन कलर का दिखता है। चलिए अभी हम इसे एक तरफ रख देते हैं। ये हमारे एल आर छब्बीस डब्ल्यू का सामान है, ठीक है। अब मैं इसे रख देता हूँ। अब देखते हैं हमारा L R twenty sorry L R twenty seven I. ये इसे भी हम ओपन कर लेते हैं। ये बिल्कुल नया सेटअप बॉक्स है, हाल फ़िलहाल में सबसे पहले ये हमारे पास ही आया है। अभी यह कहीं पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। यूट्यूब की ये हमारी दूसरी वीडियो है, पहले भी मैंने इसकी एक वीडियो डाल दी है, सबसे पहले हमारे पास ही आया। इसमें देखिए एक एम्पियर बारह वोल्ट का एक अडेप्टर मिल जाएगा आपको। इसे हम एक तरफ रख देते हैं। और देखिए एक इसका रिमोट मिल जाएगा। रिमोट देखिए कितना बड़ा रिमोट है। ये देखिए दोनों रिमोट में अंतर देख लीजिए, आपको अंतर भी दिख जाएगा दोनों रिमोट का। ये एल आर छब्बीस डब्लू का रिमोट है और ये हमारा ट्वेंटी सेवन का रिमोट है। ये छब्बीस का है, सत्ताईस का है। रिमोट का डिफरेंस आप देख सकते हो, बहुत तगड़ा रिमोट दिया गया है इसमें। इसे भी हम एक तरफ रख देते हैं, एक बार इस पर भी नज़र मार लीजिए। अब हम इसे भी एक तरफ रख देते हैं। अब इसमें देखिए एक एच डी एम आई मिलती है। देखिए खाली हो चुका। अब इसमें भी एक सेटअप बॉक्स है, इसे हम निकाल लेते हैं, ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें कैसा सेटअप बॉक्स मिलेगा। वीडियो स्किप ना करें, वीडियो पूरी देखें तभी आपकी समझ में आएगा। इस पे भी देखिए ये हमारा आसमानी कलर का सेटअप बॉक्स है, स्काई ब्लू। देखिए इस पे भी वाईफाई लिखा हुआ है। और देखिए हम छब्बीस डब्लू भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए ये भी हमारा वाईफाई लिखा हुआ है, ठीक है। अब दोनों का फ्रंट देख लीजिए। इस पे भी देखिए यहाँ पर चैनल लिखा हुआ है, channel plus, channel minus, menu और स्टैंड बाई, ऐसे इसमें दिया गया है। ये एल आर सत्ताईस है, ये एल आर छब्बीस है। ये देखिए स्टैंड बाई, मीनू, माइनस और प्लस, दोनों चैनल माइनस प्लस, ठीक है। ये देखिए, और दोनों को नीचे से भी दिखा देता हूँ। देखिए दोनों में नीचे से देखने में बिल्कुल सेम है। और अब मैं इसके पीछे के फीचर्स दिखा देता हूँ। देखिए दोनों में हम आपको एल एन बी इनका पोर्ट भी मिल जाएगा और यू एस बी का भी सपोर्ट है, एच डी एम आई का भी सपोर्ट है। एक ही आपको यू एस बी एक ही मिलेगी दोनों में ही। और ये हमारा थ्री आर सी का पोर्ट है दोनों में ही, और ये बारह वोल्ट डी सी का सपोर्ट है, ठीक है। दोनों में सेम ही है देखने में, मगर इसमें जो आप बिना डिस एंटीने के भी चला सकते हो इस वाले सेटअप बॉक्स को, और ये आपका बिना डिस एंटीने के नहीं चलेगा। इसमें डिस एंटीने की रिक्वायर्ड है, इसमें डिस एंटीना लगाना ज़रूर पड़ेगा, इसमें डिस एंटीना के बिना भी चल जाएगा। तो इसीलिए अब डिस एंटीना नहीं चलाना आपको। अगर आपके पास वाईफाई है तो आप इसे ले सकते हैं और इसे के साथ जा सकते हैं। ये बहुत अच्छा सेटअप बॉक्स है और ये भी बहुत अच्छा सेटअप बॉक्स है। दोनों ही कंपनी के सुपर हिट सेटअप बॉक्स हैं। ये तो सुपर हिट हो चुका है, अब बारी इसकी है। अब क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब क्या है वाईफाई का यूज करते हैं, डिश एंटीना का काम बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, इसीलिए कंपनी ने सोच समझ के बहुत अच्छा सेटअप बॉक्स ये बनाया है।
अगर जानकारी में कुछ और कुछ छूट गया हो तो आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब ज़रूर देंगे। आज की वीडियो आपको कैसे लगी, वीडियो को कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तब तक मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।